नमस्कार, नहीं welcome you all study IQ मैं हूं प्रशांत धवन। Now India के इलेक्शंस हो चुके हैं, यूएसए के इलेक्शंस आप देखोगे इस साल के अंत में नवंबर महीने में हो जाएंगे। और इसी बीच क्या होता है कि डोनाल्ड ट्रंप एक इंटरव्यू के दौरान एक बड़ी स्टेटमेंट देते हैं Indians के बारे में। ये कहते हैं कि Indians की देखिए प्रॉब्लम यहाँ पर ये हो रही है कि ये यूएसए में आते हैं, हमारी यूनिवर्सिटी से इनको डिग्री मिलती है, ये बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड और एजुकेटेड हो जाते हैं, इनको नॉलेज मिलती है। उसके बाद इनमें से कई लोग क्या करते हैं, वापस चले जाते हैं इंडिया में और इंडिया में जाकर ये मल्टी मिलियनेयर बिलियनेयर बन जाते हैं। और इसलिए ट्रंप चाहते हैं कि Indians को रोका जाए, Indians का जो टैलेंट है ये यूएसए में ही रहे। और इसलिए ट्रंप ने यह भी कह दिया कि ये एक ऐसा सिस्टम लेके आएंगे जहां पर इंडियन स्टूडेंट्स जब यूएसए जाते हैं, यूएसए में जाकर उन्होंने एक डिग्री कर ली और डिग्री करने के बाद ही ना सीधा डिग्री के साथ अटैच्ड उस आदमी को मिल जाएगा एक ग्रीन कार्ड, जिससे वो यूएसए में रह पाएगा, वो यूएसए की इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट कर पाएगा। और ये मैं आपको बता रहा हूं, यहाँ पे साफ साफ दिखता है कि अमेरिका का वो पॉलिटिशियन जो खुल के कहता है कि बाहर के लोगों को मैं निकाल दूंगा, जो इमिग्रेंट्स आ रहे हैं यूएसए में उनको मैं बाहर फेंक दूंगा, उसको भी ये बात बोलनी पड़ती है इंटरव्यू में कि अगर यूएसए की तरक्की करानी है तो Indians, स्पेसिफिकली Indians, और वेल चाइनीज का भी इन्होंने नाम दिया था पर चाइनीज इतने अब आ नहीं रहे, Indians का स्पेसिफिकली नाम लेके इन्होंने ये कहा है कि अगर वो आते हैं यूएसए में, पढ़ाई करते हैं, यूनिवर्सिटी से नॉलेज प्राप्त कर लेते हैं, तो उसके बाद ऐसा प्रबंध रखो कि उनका वापस भारत में जाने का मन ही ना करे, उनके पास ऑप्शन हो वो यूएसए में ही रहे। ना यहाँ पे मैं चाहता हूँ आप ये जो क्लिप है देखें, इसमें जो इंटरव्यूअर है ये क्वेश्चन पूछेगा ट्रंप से कि हमको वादा करो कि दुनिया के जो बेस्ट माइंड्स हैं वो आप यूएसए में लेके आओगे। देखो यूएसए में ट्रंप की जो पार्टी है वो ये नहीं कहती कि बाहर के लोगों को मत लाओ, ये लोग कह रहे हैं कि जो गरीब लोग हैं, जो मैक्सिको से सीधा बस बॉर्डर टाप के आ जाते हैं, जो क्रिमिनल्स हैं, जो यूएसए की इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट कम करेंगे, बस यूएसए का जो एक सोशलिस्ट सिस्टम है, सोशलिस्ट पॉलिसीज वहां पे थोड़ी बहुत हैं, उसका फायदा उठाएंगे, उन लोगों को दूर रखो, ऐसे लोगों को लेके आओ जो यूएसए में कंट्रीब्यूट करेंगे। सुंदर पिचाई, सत्य नडेला, वेरियस और इंडियन Americans जो यूएसए में जाकर यूएसए की इकोनॉमी में बड़ा कंट्रीब्यूशन कर पाए हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे ये आदमी पूछेगा ट्रंप से कि वादा करो कि दुनिया के बेस्ट माइंड्स ये यूएसए में लेके आओगे।
You will give us more ability to import the best and brightest around the world to America.
I do promise, but I happen to agree. That's why I promise. Otherwise, I wouldn't promise. Let me just tell you that it's so sad when we lose people from Harvard, MIT, from the greatest schools and lesser schools that are phenomenal schools also. And what I wanted to do, and I would have done this, but then we had to solve the COVID problem because that came in and, you know, sort of dominated for a little while, as you perhaps know. But what I want to do and what I will do is you graduate from a college, I think you should get automatically as part of your diploma a green card.
ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है।
कि जैसे ही कॉलेज से आप पास आउट होते हो, डिप्लोमा के साथ ही ग्रीन कार्ड मिल जाएगा आपको।
To be able to stay in this country. And that includes junior colleges too.
Wow.
Anybody graduates from a college, you go in there for two years or four years. If you graduate or you get a doctorate degree from a college, you should be able to stay in this country. And you know more stories than I do, but I know of stories where people graduated from a top college or from a college and they desperately wanted to stay here. They had a plan for a company, a concept, and they can't. They go back to India, they go back to China, they do the same basic company in those places, and they become multi-billionaires employing thousands and thousands of people.
मैं यहाँ पर यह चाहता हूँ कि इनके इलेक्शंस के टॉपिक देखिए आप। ये लोग अपनी कंट्री की प्रोग्रेस के बारे में किस लेवल पे सोचते हैं। यहाँ पर ये लोग कह रहे हैं कि बिल्कुल हमको इंडिया का बेस्ट टैलेंट तो निकालना है इंडिया से। इंडिया में कई लोग हैं जो इंडिया के सिस्टम से इतने मतलब खुश नहीं है, वो इंडिया से बाहर निकलना चाहते हैं कैसे भी, वो हमारे यहाँ आ गए पढ़ने के लिए। अब हमारे यहाँ सिस्टम ऐसा है कि वो ठीक है पढ़ लेते हैं, उसके बाद उनको वीज़ा, उनको ग्रीन कार्ड नहीं मिल पाता आगे रुक पाने का, वो फिर वापस चले जाते हैं इंडिया में। इंडिया की इकोनॉमी बूम कर रही है, वहाँ पे वो एक कंपनी खोलते हैं, कई लोगों को रोज़गार देते हैं। हम ये क्यों होने दे रहे हैं? हमें उन लोगों को यूएसए में ही रखना चाहिए ताकि वो हमारे यहाँ कंट्रीब्यूट करें। मैं ये सोच रहा था, हमारे यहाँ चुनाव होते हैं ना, हमारे टॉपिक्स कितने ढीले होते हैं, मतलब घूम फिर के हमारे यहाँ सब्सिडीज़ या फिर इसी बात पे डिबेट चल रहा होता है कि ज़रा बेनिफिट्स किसको मिलेंगे। हम कभी इस लेवल की सोच नहीं बना पाते इंडिया में। और मैं कहूँगा काफ़ी हद तक ये सीखने वाली बात है यूएस इलेक्शंस, यूएस डेमोक्रेसी से कि इनके जो टॉपिक्स हैं ये कितने फार साइटेड हैं, ये यूएसए के इंटरेस्ट को कोर में रखकर आपस में डिबेट करते हैं। और जो यहाँ पर ट्रंप कह रहे हैं ना, अगेन मैं यहाँ पर ये बोलूँगा ट्रंप के बारे में और कई कई बुराइयाँ होंगी उनकी, कई उनकी जो स्टेटमेंट्स हैं मिसोजिनिस्टिक वगैरह वो अपनी जगह है, मगर मैं ये कहूँगा एट the core Trump एक बहुत ज़्यादा नेशनलिस्टिक आदमी है। इनके इंटरव्यूज़ आप देखोगे चाहे पुराने चाहे नहीं, हमेशा अमेरिकन इकोनॉमी के हित के बारे में बात करेंगे और नए आइडियाज़ निकालेंगे कि कैसे ज़्यादा पैसा ये यूएसए में अट्रैक्ट कर सकते हैं। ना यूएस आज के समय ये बात भी देख रहा है कि इंडिया में 2025 में ही ना Indian families total 70 billion US dollars खर्चने वाली हैं फॉरेन यूनिवर्सिटीज में। मतलब कि कई हजारों लाखों इंडियन स्टूडेंट्स हैं, ये यूरोप में, जापान में, यूएसए में, दुनिया भर के देशों में पढ़ने जाएंगे और 70 बिलियन डॉलर्स ये सारे स्टूडेंट्स यूनिवर्सिटी फीस में और तरीके से रेंट पे करके उन कंट्रीज की इकोनॉमी में खर्चेंगे। और ये जो अमाउंट है मोस्ट प्रॉब्ली बढ़ने ही वाला है। आप इमेजिन कर सकते हैं जैसे जैसे इंडियन इकोनॉमी बढ़ेगी 2030 के आसपास तो ये अमाउंट मैं सरप्राइज नहीं होऊंगा अगर 100 बिलियन या फिर 120 बिलियन डॉलर भी हो जाए। बेसिकली जितना हमारा रेमिटेंस आ रहा होगा ना देश में, ऑलमोस्ट उतना ही हमारे स्टूडेंट्स बाहर की यूनिवर्सिटीज में खर्च कर रहे होंगे। और यूएसए ऑब्वियसली चाहता है कि इस बड़े अमाउंट का एक बड़ा चंक उनको मिले, उनकी यूनिवर्सिटीज में पैसा आए। यूएसए ये भी देख रहा है कि रिसेंटली देखिए यूरोप में ना वीज़ा का काफ़ी इशू आ रहा है। कई Indians हैं, उनको यूरोप का वीज़ा मिल ही नहीं पा रहा। घूमने के लिए भी यूरोप का वीज़ा प्राप्त कर पाना काफ़ी मुश्किल हो रहा है। कनाडा और इंडिया के इश्यूज चल रहे हैं। कई इंडियन स्टूडेंट्स अब कनेडियन यूनिवर्सिटीज़ को अवॉइड कर रहे हैं। तो यहाँ पे यूएसए के लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। इंडिया का जो बेस्ट टैलेंट है, वो अट्रैक्ट करो। ये लोग यूएसए में आएँगे और यूएसए में पढ़ना सस्ता नहीं होता। दो तीन करोड़ रुपए तो काफ़ी बार पानी की तरह बह जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे आप रहोगे, खाना पीना खाओगे, रेंट पे करोगे, ट्यूशन फ़ीस होगी आपकी, आप बुक्स परचेज करोगे, दुनिया भर के और खर्चे होते हैं। It is very very expensive. और यूएसए की जो खुद की पॉपुलेशन है, वहाँ पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है, पहली बात तो वो लोग इतना पढ़ाई कर नहीं रहे। यूएसए की जो इंटरनल पॉपुलेशन है, वहाँ पे एक आप कह लीजिए एक बिलीव सा बन गया है कि यूनिवर्सिटी एजुकेशन से इतना कुछ होता नहीं है, रोज़गार मिल नहीं रहा, जबकि Indians ने साबित किया है, आप यूनिवर्सिटी में जाइए, आप पढ़िए, एजुकेशन एक्वायर करिए, मेहनत करिए, you can reach the top. और इस बात का एक लिटरल प्रूफ है हमारे सामने कि जो मीडियन हाउस होल्ड इनकम है ना, अगर आप उसके हिसाब से कंपेयर करो तो Indian Americans on an average बहुत ज़्यादा कमाते हैं compare to other ethnic groups. Indian Americans एक लाख डॉलर साल के कमा लेते हैं, जो इंडियन रुपीस में इसको आप अगर कन्वर्ट करोगे इस अमाउंट को तो ये 86 लाख या 85 लाख रुपीस के आसपास ये अमाउंट बैठता है साल का। तो यूएसए को ये फॉर्मूला समझ में आ चुका है। Indians चाइनीज तो खैर कम ही आएँगे, और सबसे बड़ी बात चाइनीज Americans उतना कमा भी नहीं पाते जितना इंडियन Americans कमाते हैं। चाइनीज Americans और पाकिस्तानी Americans कमाई के मामले में ऑलमोस्ट सेम ही आपको ग्रुप में मिलेंगे। एक बार को जो फिलिपिनो Americans हैं या फिर इंडियन Americans हैं, ताइवानीज Americans हैं, ये कई ज़्यादा कमाते हैं। तो यूएसए को ये फॉर्मूला समझ में आ चुका है और आने वाले समय में आप देखोगे इंडिया के जो ब्राइटेस्ट माइंड्स हैं उनको अट्रैक्ट करने की यूएस पूरी कोशिश करेगा। ना हम लोग क्या कर सकते हैं? ऑब्वियसली सबसे ज़्यादा बेसिक चीज़ तो हमको ये करनी होगी कि इंडिया में एयर पॉल्यूशन, ये जो हमारे यहाँ हीट वेव्स चल रही हैं, ये सब हमको कंट्रोल करना होगा, क्योंकि अगर हीट वेव्स ही इतनी होगी और एयर पॉल्यूशन इतना ज़्यादा होगा हमारी सिटीज़ में ना, तो एक बार कोई एक आदमी जो चाहता भी हो कि यहाँ पे रहो, उसके माइंड में आएगा कि मे बी मुझे अपनी फैमिली के फ्यूचर के लिए बाहर के किसी कंट्री को एक्सप्लोर करना चाहिए। तो ये तो देखिए बेसिक चीज़ें हैं जिन पर हमको फोकस करना होगा फॉर the time being. बाकी एजुकेशन से रिलेटेड जो और सिस्टमैटिक इश्यूज हैं उसके बारे में अभी कुछ खैर हो नहीं सकता। तो आने वाले समय में देखिए देखना होगा कि इंडिया से जो ब्रेन ड्रेन टू यूएस होगा ये किस लेवल पे होगा और कितना होगा, और क्या लिविंग स्टैंडर्ड्स इंडिया में इतने इंप्रूव हो पाएंगे कि कई इंडियन सोचे कि क्या बाहर जाना है, यूएसए में जाना, इंडिया में ही रहेंगे। तो आने वाला टाइम देखिए, आने वाले पाँच छः साल बहुत ही इंटरेस्टिंग रहने वाले हैं। यूएसए की स्ट्रैटेजी क्लियर है, मोर Indians इन यूएस। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, इस टॉपिक से रिलेटेड मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूँ हाल ही में, दो देशों ने एक म्यूचुअल डिफेंस पैक्ट साइन किया है जो बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में है। आपको बताना है कि ये दो देश कौन से हैं। ये हैं यहाँ पे आपकी options, Russia Japan, Russia North Korea, India Japan या फिर इंडिया ऑस्ट्रेलिया। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूँगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है। और फाइनली आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी, ये क्लासिक कोट है, आपने हो सकता है कि काफी बार देखी भी हो, you can't build a long term future on short term thinking. कुछ महीनों का सोच के कि मैं ये करूंगा, आप कई सालों की प्लानिंग नहीं कर सकते। कई स्टूडेंट्स हैं जो कई सालों की प्लानिंग करना चाहते हैं कि आने वाले दो से तीन साल में इस एग्जाम को मैं अटेम्प्ट दूंगा, ये मेरी स्ट्रैटेजी होगी, इस तरीके से मैं सक्सेसफुल बनूंगा। वेल, उनके लिए स्टडी आईक्यू लेके आया है study IQ long term UPSC batch. ये बैच बनाया गया है स्पेसिफिकली उन स्टूडेंट्स के लिए जो अभी कॉलेज में है, जिनके पास अभी टाइम है, वो चाहते हैं आराम से आने वाले दो साल में, दो ढाई साल में एक प्रॉपर अटेम्प्ट दे यूपीएससी का, प्रॉपर प्रेपरेशन के साथ वो अपना पहला अटेम्प्ट देना चाहते हैं। तो long term batch is for you. तो आपको सिंपली क्या करना है, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा लॉन्ग टर्म बैच का, जो शुरू हो रहा है by the way twenty fourth June से। जी हाँ, ट्वेंटी फोर्थ जून से ये बैच बिल्कुल फ्रॉम चैप्टर वन स्टार्ट होगा, पूरा syllabus from the beginning start हो जाएगा और आप इस बैच में एनरोल कर सकते हैं तीस जून तक। तीस जून के बाद एनरोलमेंट यहां पर खत्म हो जाएगी। और ये जो लॉन्ग टर्म बैच है ये स्पेशल इसलिए है क्योंकि वैलिडिटी आपको यहां पर मिलती है एक्स्ट्रा लार्ज, छत्तीस महीने की यहां पे आपको मिलती है वैलिडिटी, जहां पे आपको लाइव क्लासेस मिलेगी, one to one mentorship, prelims test series obviously आपके लिए फ्री है ही, आंसर राइटिंग प्रोग्राम आपको मिलेगा। और जैसे ही आपका प्रीलिम्स क्लियर होता है, मेंस एग्जाम के लिए स्टडी आईक्यू आपको ऑप्शन देता है कि अगर आप चाहें आप दिल्ली आ सकते हैं, दिल्ली में आके पढ़ सकते हैं अंडर स्टडी आईक्यूज गाइडेंस। यहाँ पे आपके एकोमोडेशन का खर्चा, बाकी खाने का खर्चा, ये सब उठाएगा स्टडी आईक्यू और इंटरव्यू तक ये कोर्स आपका साथ निभाएगा।
और अगेन और अगेन जो प्राइस यहाँ पर लिखा है ये कभी भी पे मत कर देना और जो यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा कोड्स दिख रहे हैं, अगर आप ये कोड्स लगाओगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट नहीं मिलेगा।
जो प्राइस यहाँ पर लिखा है, ये कभी भी पे मत कर देना और जो यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा कोड्स दिख रहे हैं, अगर आप ये कोड्स लगाओगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट नहीं मिलेगा, यूज the code PD10 और आपको मिलेगा मैक्सिमम डिस्काउंट पॉसिबल।
use the code और आपको मिलेगा और आपको मिलेगा मैक्सिमम डिस्काउंट पॉसिबल।
आप बेसिकली thousand rupees per month पे कर रहे होंगे for this thirty six month long course और आप यूपीएससी एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं घर बैठ के या फिर जहां भी आप चाहें।
आप basically thousand rupees पर मंथ पे कर रहे होंगे for this thirty six month long course और आप यूपीएससी एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं घर बैठ के या फिर जहां भी आप चाहें।
So if you are thinking long term, अगर आपकी शॉर्ट टर्म थिंकिंग नहीं है, एक लंबा टारगेट लेके आप चल रहे हैं, you can purchase this course by using the code PD10, so use this code and save money.
So if you are thinking long term, अगर आपकी शॉर्ट टर्म थिंकिंग नहीं है, एक लंबा टारगेट लेके आप चल रहे हैं, you can purchase this course by using the code use so use this code and save money.
इसी नोट के साथ, इसी नोट के साथ यह वीडियो का अंत।
यह वीडियो।
Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.